नमेश्कार मित्रो कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हूँ खुश होंगे मज़े में होंगे मित्रो मैं हूँ आपका दोस्त आपका यार स्टोरी टेलर सीपी आपका सुत्रधार दोस्तों ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियोस को पाने के लिए करे मेरे वीडियोस को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब क्योंकि मैं ऐसे कंटेंट लाता रहता हूँ तो चलिए दोस्तों इसी नोट पर आज की वीडियो शुरू करते हैं आज की वीडियो में मैं आपको सुनाने वाला हूँ एक नया नोवल जिसे लिखा है प्रख्यात राइटर उंत्रकाश शर्माजी ने और उपन्यास का नाम है लाश का रहस्य इसके में केरेक्टर में गोपाली है और ये एक सस्पेंस ट्रिलर जॉनरे का नोवल है तो चलिए दोस्तों ज़र्द देरी ना करते हुए शुरू करते हैं इस इंफ्रेस्टिंग रुमाज्चेक उपन्यास को जिसका नाम है लाश का रहस्य गोपाली अगर बंबे में होते तो शायद मजाक रंग नहीं लाता बहुत पुरानी बात है जब गोपाली ने ब्रिटिस इंडिय भारत भ्रमन के लिए आये थे गोपाली उसके साथ अजंता तक की यात्रा के लिए चले गए थे ये तो आप जानते ही हैं नई दिल्ली की नौकरी से गोपाली चमनगर स्टेट में खुफिया पुलिस के इंचाज होकर आ गये थे और जब रियासते समाप्त हो गई तो चमन जमाती कार में बैठकर गोपाली की खोज में आई सुबह फिर तीसरे पैर फिर अगले दिन दो पैर ऐसा सईयोग हुआ कि तीनों बार कार पर भी और कारवाली पर भी माराजा साब की नजर पड़ी कार फुर से आती थी और फुर से उड़ जाती थी तीसरी बार जब राज जाये हैं ये जानकर गोपाली की दोनों पत्नी रूपा और केसर बाहर दोड़ी आई रूपा बोली आपने क्यों कश्ट किया महाराज नौकर से कहलवा देते और केसर ने लौन में पड़ी बेंद की कुरसी उनके लिए बिचाते हुए कहा बैठिये महाराज वो जो अभी रूपा ने कहा वो सब उन्होंने नहीं बताया नाम तक नहीं बताया कहने लगी फिर आउंगी महाराज ने छड़ी फिर पटकी गोपाली उन चोरों में से है जो ना चोरी छोड़ सकता है ना हेरा फेरी बला ये भी कोई बात हुई और तुम दोनों तुम दोनों मिलकर डा रस्वंती नाम में रस लेते हुए रूपा ने कहा नाम तो सचमच बढ़िया है महाराज महाराज ने फिर छड़ी पटकी लेकिन ये सब जंजट गोपाली को नहीं पालने चाहिए मेरा कहना ठीक नहीं रहेगा तुम दोनों गोपाली को समझाना मैं मानता हूं कि गोपाली हाँ हाँ वही सागरचंदर जोहरी रस्वंती उसी की पतनी है बुड़ा हुआ तो क्या हुआ बुड़ो के क्या जी नहीं होता गोपाली से कहना कि मैं कह रहा था सागरचंदर अपना आदमी है यो मैंने कई बार रेस कोर्स में भी नोट किया है कि ये दोनों गड़वर ला महाराज उठे, बोले हाँ, कोशिश करना, फिर जैसे वो अपने आप से बोले, बेचारा सागर चंद्र, महाराज तो चले गए, परंदु केसर और रूपा को हसने हसाने का मसाला दे गए, सेज पूरे दिन इसी बात पर चुहल होती रही, साज होने से पहले ही गोपाली भी अ पात रखते वे गोपाली ने पूछा, क्या बच्चो की तरह उचल कुद मचाय करते हो, डपटकर रूपा ने कहा, महाराज शिकायत कर रहे थे, उस तरीका नाम रस्वंती है, ओ, मिसेज रस्वंती, गोपाली की बात सुनी अन्सुनी करके, रूपा ने कहा, महाराज का कहन है कि उस तरीका पती सागर चंदर जोरी, उनका अपना आदमी है, कोई गडबड नहीं होनी चाहिए, गडबड कैसे नहीं होगी, बराबर होगी, गोपाली बोले, लेकिन क्या वाकी मिसेज रस्वंती है, केसर ने कहा, हाँ, दूसरे लोग उन्हें रस्वंती कहते है, लेक आता है, और दूसरी तरफ वो सागर चंदर, सक्त्यानास हो उसका, वो भी कोई आदमी है, जी नहीं, आदमी तो बस आप ही है एक संसार में, सोग रूपा ने भड़क कर कहा, तुम्हें वो पसंद है, क्या, रूपा ने आंके तरेरी, अपनी जोंक में गोपाली ने कहा, अ परंत में गोपाली ने कही दिया, एक बुजर्ग के नाते में महाराज की इज़त करता हूँ, लेकिन ऐसी तैसी महाराज की आग्या की, रूपा जानती थी कि गोपाली यही कहेंगे, कुछ देर की चक-चक के बाद, बात का विश्या बदल गया, परंतो अभी गोपाली को गंटा भी नहीं हुआ था, कि बाहर कार काहौन सुनाई पड़ा, कुशन बाद ही, नौकर ने आकर सूचना दी, वही सवेतकार वाली बीबी जी आई है, गोपाली रूपा की और देखकर मुस्कुराए, जाइए जी, उन्हें ले आईए, लेकिन रहा में ही रस्गुला हर बार पीछे हटता रहा हूं, क्यों? मुस्करादे हुए केसर ने पूछा, वैसे तो सागर चंद्र बुढ़ा खुसट है, लेकिन केसर बहुत दौलत है उसके पास, मिसेज रस्गुला के साथ रोमांस करने के लिए, चांदी का कीला और सोने की तोप चाहिए, रोमांस भ जितना बड़ा चूता होता है, उतनी पॉलिस ज्यादा लगती है। गोपाली और केसर ने उठकर हाथ मिलाया। कही सुनी बातों के आधार पर गोपाली के वल इतना ही जानते थे कि रस्वंती विवा से पहले ही मात्रु प्रितु विहीन थी, और संग्रक्षक सगे मामा ने सागर चंद से दस हजार रुपे लेकर एक प्रकार से उसे सागर च मुझे मेरे नाम से संभोधित करेंगे, वो बेहुदा नाम नहीं लूँगा। गोपाली मुस्कुरा है। बैठिये तो, देवियो, ये है मिसेज रस्वंती, मोतियो पर चलती है और हीरो में तुलती है। कहने का मदलब ये है कि प्रसिज जोहरी सागर चंद की लाडली पत करती थी। सिष्टाचार की मुस्कुराट के पीछे गोपाली उदासी और गंभीरता देख रहे थे। संभवता गोपाली की दोनों पत्नियों के उपस्तिती के कारण रस्वंती कुछ कहने में संकोश कर रही थी। कहिए चाय, कॉफी, कोल रिंग्स, क्या लीजिएगा। गरीब की जोपडी में आपका सतकार तो क्या हो पाएगा, परंतु कुरुपाकर सतकार स्विकार करे, मैं आभारी रहूंगा। मैं आपको कष्ट देने आई हूं मिश्टर गोपाली। रस्वंती जिजगती सी बोली, कष्ट कैसा, हसीनों के लिए तो गोपाली की जान भी ह गोपाय कीजिए, क्या आपके पती कभी सीरियस नहीं होते। रूपा ने जैसे बहुत बड़ा रहस्ते बोला, सीरियस ये होई नहीं सकते बहें जी, इसलिए कि इनकी माँ डोमनी थी। इस बात पर नाराज होने की बज़ए गोपाली ठाहका मार कर हसे। दरसल मुझे पैने जा रही थी मिसेस रसगुला, शमा कीजिए, मिसेस रसवंती, आप शमा चाहता हूं, सच मुझ रसगुले वाली बात मुझे से निकल जाने का मुझे दुख है। कुशन कमरे में मौन रहा, मिश्टर गोपाली, मैं आपसे सहायता मांगने, रसवंती समझ नहीं पा र क्या मतलब हुआ? मतलब साफ है, वो पास दिन से लापता है, उस रात वो मुझसे ये कह कर गए थे कि देर से लोटेंगे, लेकिन अभी तक नहीं लोटे। गोपाली, जो रसवंती के ख्याल से कभी गंबीर ही ना होते थे, प्रतंबार गंबीर दिखाई पड़े। और फर्म के नौकर चाकरों को भी ये सब नहीं बताया है, लेकिन पुलिस को तो बताना चाहिए था, क्या ऐसा करने से फर्म की प्रतिष्ठा को धक्का नहीं लगता, कुछ साल पहले बंबई की एक प्रसित दुकान किसी कारण वस बंद हो गई, तो सारे में ये अफ़ा फ रस्वंती के स्वर में निराशा थी, दुट स्वर से गोपाली बोले, मैं वैसा प्रैतने करने का वादा भी करता हूँ, ओ, रस्वंती ठकी सी मुस्कराई, मैंने तो समझा था, कि आप मुझे टाल देना चाहते हैं, क्या चुका हूँ, कि आपके लिए जान भी हाजिर है, परंतु ये आवशक है, कि आप मेरी सलाम आने, पुलीस को सुझना देनी आवशक है, पुलीस का सहयोग लेना आवशक है, तब जैसी आपकी इच्छाओ वैसा करें, वो मिल जाए, और फ़रम की साग को बट्टा ना लगे, आशा है कि ऐसा ही होगा, गोपाली बोले, जरा इंस्पेक्टर रुस्तम को फोन तो करो, रस्वंती जी, इस्पेक्टर रुस्तम एक प्रकार से मिरे शिष्य है, और आप उन पर उतना ही विश्वास कर सकती है, जितना मुझ पर, उन्होंने फिर फोन का डायल गुमादी रूपा से कहा, रुस्तम से कहना, कि अगर इस्पेक्टर रुस्तम जहांगीर सूरत वाला उस समय छुट्टी करके घर जाई रहे थे, जबकि रूपा द्वारा उन्हें फोन किया गया, फलस्वरुप वो लगबग 20 मिनट बाद ही आप पहुंचे, गोपाली महाराज से नहीं, अपने आप से डरते थे, इस्पेक्टर रुस्तम के आने पर सभी महाराज की बैठक में पहुंचे, वही रस्वंती ने सागरचंद्र के विशे में विवरण दिया, रस्वंती ने बताया कि सागरचंद्र अकसर आट बजे घर लोटा करते थे, और सदाही उनके साथ उनकी सेकरेटरी कुमुद उस दिन दिन चुपने से पहले ही सागरचंद्र घर लोटाये थे, साथ में कुमुद भी थी, उसने तता सागरचंद्र और कुमुद ने साथ साथ खाना खाया, नियम अनुसार खाने के बाद सागरचंद्र थोड़ी देर अपनी कोठी के बाहर लौन में टहला करते थे, प कई रात कुमुद सागरचंद्र के साथ ही उसकी उपस्तिती में भी कोठी में ही रहती थी। रात भर वो आराम से सोती रही। परंतु प्रात है जब सागरचंद्र ना लोटा तो उसे चिंता हुई। अगले दिन सुबह 10 बजे वो पता लगा कर माहिम पहुंची जहां परंतु हत्या का जिश्धं से कुमुद के पती ने विवरण दिया उससे ऐसा आभास नहीं मिलता कि सागरचंद्र उसके साथ था। लाश कल्यान स्ट्रेशन पर अंधिम लोकल ट्रेन के कमपार्टमेंट में मिली। कुमुद के पती ने बताया कि वो अभी अभी लाश का दाहा संसकार करके लोट रहा है। पुलिस अभी तक हत्यारे को नहीं खोच पाई है। लाश ट्रेन के जनाने डिब्बे में मिली। लाश को कुमुद के पर्स में मिले विजिटिंग कार्ट से पहचाना गया। विजिटिंग कार्ट के अनुसार पुलिस सागचंद्रेंट कंपनी की दुकान पर पहुंची और वहीं से मेरा पता लगा। कुमुद के पती के कथानो सर उसने लाश को पैचाना। पोस्ट मॉटम रिपोर्ट के अनुसार हत्या गला घोंट कर की गई। परंतु पुलिस को जो गवाईया प्राप्त हुई है उनसे कुमुद विक्टो कानी के साथ जुड़ी हुई थी। इसी बात के डर से उसने कुमुद के पती को 5,000 रुपे दिये और अपने पती के विसे में पुलिस को सूचना नहीं दी। इसके बाद तीसरे दिन वो स्वयमी सत्या की जांच करने वाले इंस्पेक्टर भरूचा से मिली। कुमुद की ह जिन हाथों के निशान पाए गए वो फरार मुझरिम डणपत के थे। फिर भी उसने सागर्चन के विशे में पुलिस को चानकारी नहीं दी। ये था विवरण जो रस्वंदी ने गोपाली, महराज, इस्पेक्टर रुस्तम और गोपाली की दोनों पत्नियों के उपस्ति में दिया। शोक्सर डूबे स्वर में रस्वंदी ने गहा, मिश्टर गोपाली अब भी मेरा निवेदन है कि ऐसा कोई समाचार समाचार पत्रों तक ना पहुंचे जिससे मेरे पती अधवा उनकी फरम की बदनामी हो, उनका साग का व्यापार है और अगर साग चली गई त तो फिर कुछ नहीं सेस रहेगा, मैं उनकी पत्नी हो और मुझस से अधिक कोई नहीं जानता कि वो कितने सत्तिहीन थे, वो किसी का खुन हर्गिस नहीं कर सकते। क्या कहते हो रुस्तम, गोपाली ने प्रश्न किया, रिपोर्ट दर्स करा देना तो आवश्यक है, रुस्तम कि ये भी संभावना है कि अग्यात कारणों से कुमोद और सागरचंद दोनों ही बदमाशों के चुंगल में पसे हो। मिसिस रस्वंती, खुरुप्या ये बताईए कि ये जानते हुए भी कि कुमोद और आपके पती में गयर कानुनी संबंध है, वैसे संबंध को आपने क किस कारण सहन अथवा स्विकार किया, इस्पेक्टर दबेजस्वर में रस्वंती बोली, आप शायद नहीं जानते कि मेरे पती की आयू लगबग 60 वर्स है, मेरी इच्छा के विरुद मेरा विवा उनसे हुआ था, फल सुरुप मेरा उनका रिस्ता कानुनी होते हुए भी बड़ा आजीब सा रहा है, हम एक दुसरे से एक कान पे मिले महीनों हो जाते थे, और अक्सर ऐसा होता था कि हम दोने एक दुसरे के नीजी मामलों में दखल नहीं देते थे, शंग्शेप में ये कि हम दोनों का ही जीवन ऐसा था कि जिसकी कोई गैर कलपना नहीं कर सकता, म मूल प्रश्णी ये है कि क्या कुमुद के पती को ये जानकारी नहीं थी, कि कुमुद में और तुमारे पती में क्या सम्बंद है, मेरा खयाल है कि उसे सब जानकारी थी, और फिर भी वो ये सब सहन करता रहा, गोपाली ने प्रश्णी किया, हाँ महाराज की उपस्तिती मे बी दुर्टा से रस्वंती ने कहा और इस बात पर आपकी भाती मुझे बिल्कुल आश्चेरे नहीं है शादी सदाएक व्यापार रहा है पति व्रत धर्म सास्त्रों पुराणों की बात है वैसा होता होगा कम से कम मुझे तो विश्वास नहीं है सुनकर महाराज चौपे परंदु गोपाली मुस्कुराए बात सास्त्रों पुराणों की नहीं है मेरा मत्दब है कि पत्नी की मृत्यों का समाचार पाकर भी क्या आपने ये नोट नहीं किया कि उस वक्ती को तुम्हारे पती से शिकायत नहीं है हाँ उसे कोई शिकायत नहीं है उसका नाम शोभालाल उसका पता बताईए रस्वंती ने पता बता दिया गोपाली पता नोट करके उठे ही के मिसेज रस्वंती अब निश्चित रही है मैं जो भी संभव होगा करूंगा फिलाल मैं रस्वंती के साथ जाकर रिपोर्ट दर्स कराये देता हूँ फिस सोभालाल से मिलूंगा आशा है कल किसी समय आप से मिलूंगा या फोन करूंगा ये सभा जो मिसेज रस्वंती के लिए आयो जित हुई थी समाप्त हो गई रस्वंती सबसे विदा लेकर अपनी कार की और बढ़ रही थी ये कायक घूम कर बोली मिश्टर गोपाली जरा सुनिये गोपाली रुस्तम की मॉटर साइकल पर पीछे बैठ चुके थे मॉटर साइकल स्टार्ट भी हो चुकी थी परंतु रस्वंती के बुलावे पर उन्हें जाना ही पड़ा कार के निकट गोपाली से रस्वंती ने मन की बात कही मैंने आपको सदा अपना मित्र समझा है मिश्टर गोपाली इस व्याबार में आपको घाटा नहीं होगा जानती हूँ मैं कह रही थी कि मैंने आपको मित्र समझा है इसलिए मेरी मनोभावना का मित्र दा के नाते अवश्य ध्यान रखे पती के रूप में आयोग्य होते हुए भी वो वैक्ती मेरे लिए आवश्चक है इसलिए कि सागरचंद्र के पत्नी के रूप में मैं जिस रहन सेन के आदी हो चुकी हूँ अब वो मुसे छूट नहीं सकता मैं उनके जीवन और व्यापार का भला चाती हूँ इसलिए कि इसी बल पर मैं ये जिन्देगी जी सकती हूँ ये सब मुसे कहने की जरुवत नहीं है रस्वंती जी अगर सागरचंद जिन्दा है तो मैं उसे खोजी लूँगा ऐसा मेरा विश्वास है परन्तो अभी तो मैं घर से चला भी नहीं हूँ अतेव एक बार फिर सोच लीजिए कि मामले की खोजबीन हो अत्वा ना हो दो संभावना इस पस्थ है एक तो ये कि सागरचंद गुंडों के हाथों में है ऐसी स्थिती में बचाने का यत्न हो सकता है परन्तो दूसरी संभावना ये है कि कुमुत की हत्या सागरचंद नहीं कराई हो नहीं चौंक पड़ी रस्वंती परन्तो दुड़ता से गोपाली ने कहा वैसी स्थिती में उन्हें खोजने के बाद भी कानून के हाथों से नहीं बचाया जा सकेगा ये केवल आपका भ्रहम है लेकिन ऐसा भी हो सकता है ये सोचकर आप बताईए कि मैं मामले में दिल्चस्पी लूँ या नहीं रस्वंती उल्जन में पड़ गई परिचे अच्छी खासी मित्रता बन गया परन्तो इस मित्रता के परणाम सरूप इस्पेक्टर भरुचा ने जो नई जानकारी दी वो और भी उल्जन में डाल देने वाली थी ये जानकारी बंदरगाप पर नियुक इस्पेक्टर रांगने करके एक पत्र में थी जो भरुचा को लिखा गया था और जिसमें ब्रुद कुमुद और उसके कातिल गणपत को फरार चोर साबित किया गया था इस्पेक्टर भरुचा ने वो पत्री गोपाली के सम्मुक रख दिया जो इस प्रकार था श्री इंस्पेक्टर भरूचा कल्यान पुलीस टेशन प्राते मैंने पोर्ट पुलीस टेशन से एक कॉंस्टेबल को आपकी सेवा में कुमुध हत्याकांड के विशे में जानकारी प्राप्त करने के लिए भेजा था उसी के द्वारा आपका दिया हुआ विवरंट राप्थ हुआ धन्यवार शायद कॉंस्टेवल ने आपको बताया भी होगा कि मेरी कुमुद हत्याकांड और हत्यारे में दिल्चस्पी क्यों है मुझे लगता है मृत कुमुद और हत्यार अगंपत वही है जो पुलीस को चक्मा देकर पोट से एक यात्री सहीच सारा माल बिना कस्टम ड्यूडी दिये तथा विवाग को बिना दिखाये निकलने में सफल हो गए आपके विवरण के अनुसार ही वो स्तरी हरी साडी पहने हुए थी और सुनहरी रंग का पर्स उसके हाथ में था उसी विवरण के अनुसार उसका कातिल बाई टांग से लगडाता था ये भी देखा गया मैंने पुलिस हेड़क्वाटर से भी ये जानकरी हासिल कर ली है कि फरार मुझ रिमगन पर बाई टांग से लंगडाता है इन दोनों के साथ तीसरा वेक्ति रागव राव था वो वेक्ति स्विजर लेंड से आने वाले जहाज टाइम से उत्रा था और मुझे जो स्विजर लेंड पुलिस से सूचना मिली है उसके अनुसार रागव राव लगबग देड़ लाग रुपे के मुल्य की रिष्ट वाच साथ लाया था उसने बिना लाइसेंस के स्विजर लेंड की मुद्रा में ये खरीत की ये राथ के लगबग साड़े आठ बजे की घटना है टाइम नामक जहाज के यात्रियों के सामान की कश्टम डिपार्टमेंट में जाच परताल हो रही थी चुकि दूसरे देशों से प्राप सोचना है कभी-कभी गलत भी हो जाती है अतेब मैंने रागव राव के सामान की जाच को समय से पहले करना उचित नहीं समझा उस समय मैं एक दूसरे व्यक्ति की छानबीन में व्यस था और फिर वो कॉंश्टेवर जिसे मैंने रागव राव की निगरानी के लिए नियुक्त कर रखा था मेरे पास दोड़ा आया और मुझे बताया कि रागव राव के दोनों सूटकेस एकस्त्री और पुरुस उठाकर गोदी गोदाम की और ले जा रहे हैं जैसे ही हम दोनों उधर की और बड़े ये जाना कि रागव राव भी प्रतिकशाले में नहीं है राह में मैंने कहीं सिपाईयों को साथ ले लिया था परन्तु फिर भी मैं चूक गया दरसल मैं ये समझ रहा था कि रागर राव के साथ ही अपना माल छुपाने के लिए किसी गोदाम की और गए होंगे मैं ये देखता रहा कि कोई गोदाम शेट खुला हुआ तो नहीं है और इसी दोर में वो तिनों बंदरगा के कर्मचारी गेट से निकली तो गए लगमक पांच मिनट बाद मैं कर्मचारी गेट पर पहुँचा वहां पहुँच कर जाना कि टाइम कीपर को एक हजार रुपे के रिस्वत रागर राव के साथियों ने दी थी चौकिदार के विरोध की बावजुद टाइम कीपर ने उन्हें बंदरगा से निकल कर टेक्सी कार में बिठा दिया टाइम कीपर से एक हजार के नोट बरामद हो चुके हैं उसका कहना है कि वो औरत जिसने उसे एक हजार रुपे दिये उसकी पूर परिचित नहीं थी तीन दिन पहले वो औरत उससे मिली थी और उस रत लेकर काम करने का ये मामला तैह हुआ था टाइम कीपर जेल में हैं अगर आप चाहें तो उससे मिल लें उस राद मैं पूरे पांच घंटे तक टेक्सी कार की खोज में जीप दोडाता रहा परंतु सुराग ना पा सका और दुर्भाके की बात ये है कि मैं उस उलत की हट्ट्या के विसय में तब जान सका जब वो चलकर राख हो गई मेरा ख्याल है कि उस तरीका तसकरी साइट बिजनस था और प्रकट में वो नौकरी करती थी मैंने उसके पती शोबालाल से भी बातचित की परंतु बातचित के बाद इस निश्चे पर पहुंचा कि वो शराबी और जुआरी किसम का वैक्ती है कुछ काम नहीं करता पत्नी उसे कमा कर खिलाती थी वो केबल इतना जानता है कि उसकी पत्नी नौकरी करती है सैयोगी समझिये जब मैं चौकिदार के बयान पर विचार कर रहा था तभी मुझे अकबार में ये खबर पढ़ने को मिली कि कल्यान स्टेशन पर एक स्ट्री मुर्थ पाए गई है जो हरी साडी पहने थी और सुनेरी रंग का पर्स उसकी बहां में लटका हुआ था हरी साडी और सुनेरी पर्स उस तरी के विशे में ऐसी ही जानकारी चौकिदार में दी थी उसके साथ का व्यक्ती बाई टाम से लंगडाता था चौकिदार की बाद की प्रिश्टी पुलिस हैटकॉर्टर करता है पत्र के साथ ही मैं रागाव राओ का फोटो पास्पोर्ट विभाग से प्राप्त करके आपको भेज राऊं अगर वो व्यक्ती मिल जाए तो हत्यारे गणपत को ढूड़ना आसान होगा वैसे मामला बिल्कुल स्पष्टी लगता है कि वो लोग अपनी तरकीप से लाको रुपया कमाने में सफल हुए थे परंतो शायद हिस्सा बाटने में कुछ जगड़ा हुआ और ये हत्याकांड हो गया रागाव राव अगर गणपत की किरफतारी के लिए मेरा हर सहयोग आपको मिलेगा प्रुपया स्थिती से सुचित करते रहें शुबा कांगशी एचार रांगनेकर धन्यवार पत्र इंस्पेक्टर भरुचा की और बढ़ाते वे गोपाली ने कहा क्या हत्यारे गणपत की खोज में कोई प्रगती हुई है प्रगती भरुचा ने अपना माथा ठोकता हुआ कहा प्रगती ना हुई है और ना होगी मिश्टर गोपाली ये हत्याकान मेरी नौकरी खलास कर देगा अरे बला ऐसा क्यों सोचते हो मुस्कुरागर गोपाली ने पूछा ऐसा सोचा नहीं है ऐसा होने के आसार देख रहा हूँ सुप्रिटेंडन साब कहते हैं मुझे हत्यारे को खोजना ही पड़ेगा वो बोलते हैं जब तक हत्यारा मिल नहीं जाता तुम्हें दूसरा काम नहीं करना है और हत्यारा मुझे मिल नहीं सकता क्यों नहीं मिल सकता इसलिए कि 6 बार वो पुलीस के हाथों पड़ा और हर बार साफ निकल गया बंबई के अच्छे-अच्छे पुलीस इस्पेक्टर को उसने चूना लगाया है इस्पेक्टर एदिल जी, इस्पेक्टर जोजेफ और इस्पेक्टर माने ऐसे-एसे धाकर लोगों को चमका देने वाला क्या मुझे मिलेगा हिम्मत कायम रखिये जी हाँ, हिम्मत ही तो कायम है सारे दिन गंपत के पुराने रिकॉर्ड से मगजमारी करता रहा हूँ और बाद में उसी के सपने देखता हूँ मेरी बात तो छोड़िये मैं तो हुई जश्ट लाइक गधा आप तो जोरी सागर्चन के बारे में एक होजबिन कर रहे हैं न लेकिन तस्विर में तो कहीं सागर्चन नहीं है जी हाँ, अभी तक तो बात कुछ बंती नजर नहीं आती इंस्पेक्टर रुस्तम ने भी अपना मौन तोड़ा मेरी राय में तो सागर्चन का मामला इस मामले से बिलकुल अलग है वो घर से कुमुत के साथ चला सैयोग भी तो हो सकता है बेशक सैयोग ही तो है भरुचा ने रुस्तम की बात का समर्थन किया सैयोग नहीं है द्रोड और गंबीर स्वर में गोपाली बोले हर्गिस सैयोग नहीं है सागर्चन भी ये कायक गोपाली कहते कहते बात बदल गए छोड़िये इस चक्कर को आपका बहुत-बहुत धन्यवाद मिश्टर भरुचा शमा कीजेगा मिश्टर गोपाली कहते कहते आप बात को पचा गए इस्पेक्टर भरुचा कहते हुए गोपाली को ताक रहे थे जी हाँ और अब तो पच्छी गई जो बात कहना चाता था वो अब नहीं कहूंगा अल्बत्ता सैयोग हर्गिस नहीं है सागर्चंद इतना आलसी जीव था कि रात के खाने के बाद अपने लौन में थोड़ी देर टहल लिया करता था परंतु उस दिन खाने के बाद वो बाहर गया एक बात परंतु रुस्तम ने टोका सुन लो भाई जरा दूसरी बात पैदल चलने का वो आदी नहीं था फिर भी वो कार नहीं लेके गया केवली ये दोनों बात ही साबित कर देती है कि सागर्चंद का प्रत्यक्ष या परोक्ष तसकरी के धंदे से संबन था वो कुमुत के साथ इसी फिराक में गया था वो अपनी कार से फिसले नहीं ले गया था कि कहीं कार पहचान न ली जाए रुस्तम अब सागर्चंद की आर्थिक स्तिती से परिचित था फल सरूर गोपाली की बात उसके गले से ना उतर सकी लेकिन मिश्टर गोपाली शिष्य ने नमरता पुर्वक गुरू को चैलेंज किया सागर्चंद करोड़ पती वेक्ती है उसका अच्छा खासा कारोबार है क्या वो ऐसा धंदा कर सकता है जरूर कर सकता है वो वेक्ती सुवाब से ही अपरादी है कैसे रुस्तम चौंका आज से पांच वर्स पुर 55 साल की अवस्था में उसने 19 वर्स की लड़की से विवाग किया कानून की किताब में चाहिए जुर्म ना हो परन्तु ये मनोवृती क्या अपरादी नहीं है अजीब तर्ख है आपका भरूचा ने कहा अलबत्ता रुस्तम गोपाली की बात पर सोचने के लिए बाद्या हुआ धीमे और दवेस्वर में उसने कहा ऐसा विश्वास होते हुए भी आप सागर्चन को खोजना चाहते हैं हाँ इसलिए कि मैंने उसको खोजने का वादा किया है तब तो मिश्टर गोपाली हम दोनों बकॉल आपके एक ही मार्क के यात्री हैं क्या ख्याल है कि मिलकर काम करें ख्याल अच्छा है परन्तु वेवारिक नहीं है मेरे और आपके काम के धंग में समानता नहीं हो पाएगी आप कोई भी कदम उठाने से पहले ठोज सबूत एकत्र करेंगे और मैं जहां तक मेरा सवाल है रेखा गणित के आधार पर काम करना पसंद करता हूँ कलपना करो कि दो समानता रेखाये त्रिकोन बनाती है त्रिकोन भरुचा चोंका मुस्कुराय गोपाली उत्तर हां भी हो सकता है कैसे रात हो चुकी थी और गोपाली आज बहुत दिनों के बाद फिर मैदान में उत्रे थे घर से विस्तरा बांधा सूट के साथ लिया रेल्वे स्टेशन पर एक टैक्सी पर छोड़ कर दूसरी ली और वहां पहुँचे जाको मुद रहा करती थी चार मंजिला इमारत की तीसरी मंजिल में उन्होंने एक फ्लैट का दर्वाजा खट खटाया साथ में एक कूली भी था सामान उठाये दर्वाजा जिस पूरुस ने खोला उसकी आयो लगबग 40 वर्स की थी कद अप एक शक्रुत कुछ छोटा था परन्तु सरेर खुब भरा हुआ आँखे कुछ लाल थी शायद पी रख्ती थी आप उस वेक्ति ने पूछा सिकंदर गोपाली ने शंक्षिप तुत्तर दिया दिली से चला आ रहा हूँ साथी कुली के पैसे चुगा दिये वो वेक्ति कुछ जिजगता सा बोला क्या आप मेरे यहाँ ही आये हैं मेरा नाम शोभालाल है मैं ही इस प्लैट में रहता हूँ सूटकेस उठाते हुए गोपाली बोले मैं फिजूल की बाते कम किया करता हूँ बिस्तरा उठा कर अंदर ले आओ उसे एक और ठेलते हुए वो अंदर चले ही तो गए कुष्चन सुभालाल विस्मिल सा खड़ा रहा फिर उसने जुक कर बिस्तरा उठाया और अंदर ले गया गोपाली निसंग को सूटकेस एक और रखकर सुभे पर बैट चुके थे जैसे ही सुभालाल अंदर पहुंचा वो ऐसे बोले जैसे वो घर का नौकर हो सुनो पहलवान कुमुत को ज़रा जल्दी बुला लाओ मैं ये चाहता हूँ कि माल लेकर आज राती बंबई से लोट जाओं जोखम का काम है जादा देर रुपना ठीक नहीं है लेकिन तुम कौन हो सुभालाल ने फिर पूछा गोपाली ने नाक सिकोडी अजीब चुगत आदमी हो यार कुमुत भी कैसे कैसे नमनों को नौकर रख लेती है मैं कुमुत का पती हूँ शुभालाल अरे गोपाली फूर्ती से उठे और सुभालाल के निकट जाकर उसके चैरे को अजीब सा मूँ बना कर देखते हुए बोले नमबर क्या मतलब मतलब ये कि सिर्फ नमबर पूछ रहा हूँ सरकार मानता हूँ कि कुमुत जो ना करे वो थोड़ा है रावण ने जरुवत पढ़ने पर गधे को बाप बनाया था वैसे ही जरुवत पढ़ने पर कुमुत गधे तक को पती बना सकती है मुझे बिल्कुल ताजुप नहीं हुआ लेकिन क्या उसने तुम्हें तुम्हारा पती नमबर नहीं बताया कोई परवा नहीं मैं उसे पूछ कर बताऊंगा वैसे मैं उसका पती नमबर ग्यारा हूँ इसी फ्लैट में मेरी भी दूबर साथ की राते बीती है खेर उसे जल्दी बुला लो लगता है शायद फ्लैट में नहीं है तुम शायद अकबार नहीं पढ़ते हो शोबालाल ने गोपाली से फ्रश्ने किया मैं अपने धंदे में ध्यान रखता हूँ इतना फालतु टाइम ही कहा है जो अकबार के साथ मगज पच्ची करूँ फिर जब से सोना ब्लैक में चला गया तब से अकबार में रखा ही किया है कुमद मर चुकी है लड़ भडाते से स्वर में सुभालाल बुला गोपाली ने चौँकने के उपक्रम में कमाल किया क्या बकते हो उसकी हत्या हो गई कुशन गोपाली एक टक विसमेबरी दुरुष्टी से सुभालाल की और देखते रहे सच? हाँ सत्यानाश चौपने के पस्चाथ गम काविनेवी गोपाली ने बुरा नहीं किया वो सेर चुका कर सोफे पर बैठ गय उनके निकटी सुभालाल भी आ बैठा पता चला किसने की उसकी हत्या स्वर को गमगीन बना कर गोपाली ने पूछा गणपत ने नाममकिन गणपत को क्या तुम उल्लू का पठ्था समस्ते हो कोछ समझ में नहीं आता अजीब बात है क्या सच मुच मजाक तो नहीं कर रहे हो यार सुबालाल मौन रहा गोपाली कहे जा रहे थे हद हो गई तो कुमद मरी गई चलो छुटी हुई लेकिन यार मानना पड़ेगा कि खुदा के यहां भी इंसाफ नहीं है बला ये कोई इंसाफ हुआ आगर उस औरत ने इत्ते गुना किये थे उनका कुस्तोफल उसे इस दुनिया में मिलना चाहिए था हर्गिज नहीं इत्ती आसान मौद उसे नहीं मिलनी चाहिए थी इसका मतलब ये हुआ कि अल्ला मिया के यहां भी अच्छी सूरत के साथ रियायत होती है हर जगे रिस्वत चलती है कहीं नोट चलते हैं कहीं तीरची नजरे चलती हैं तो मर गई ना छुट्टी हुई सुभालाल भिन्नागर बोला अजीब आदमी हो ये जानते पूसते भी कि बेचारी मरने वाली सुनने ही रही है अपनी जुबान गंदी किये जा रहे हो भले आदमी उसकी आत्मा की शानती के लिए दुआ करो ख्याल अपना अपना पसंद अपनी अपनी मेरा ख्याल है उस औरत में आत्मा नाम का पंची था ही नहीं लेकिन फिर भी मैं तुम्हें नाराज नहीं करूँगा पीने को कुछ है? नहीं कटू स्वर में सुभा लाल ने उत्तर दिया तब तो मुझे अफसोस है नशे में तो शायद मैं बकी देता कि खुदा उसकी रूँ को जन्नत नसीब करे तुमारे पास है नहीं और दूसरी किसी जगे मिल नहीं सकती सुन लिया ना मुझे अफसोस है होशो हवास में मैं दूआ नहीं कर सकता कि उसकी रूँ के साथ अल्ला मिया कोई रियायत करे अच्छा प्यारे तो हम चले खुदा आफस गोपाली उठे और उन्होंने अपना सुटकेस उठा लिया सुनो उठकर सुबालाल ने टोका सुनाओ तुम यहां किसी काम के लिए आये थे ना हाँ आया तो काम सही था लेकिन किसी के मरने जीने से कारूबार तो बंद होते नहीं मुझे से कहो शायद मैं कुछ मदद कर सकूँ कुशन गोपाली ने सोचने का दिखावा किया फिर सुटकेस रख दिया और आतुरता प्रकट करते हुए कमरे में टहरते रहे फिर उन्होंने दस पैसे का एक सिक्का जेब से निकाला और उसे उचालकर टॉस किया फिर सिक्के को फर्स से उठा कर सुबालाल को दिखाते हुए बोपाली बोले शेर क्या मतलब मतलब ये कि फोरण कोई फैसला नहीं कर सकता मैं लोटकर दिल्ली जा रहा हूँ अपने पार्टनर से सला करूंगा मुसीबत क्या है आखिर आये तो माल लेने के लिए ही थे हाँ आया तो इसलिए था रुपे भी साथ लाये होंगे हाँ हाँ रुपे जरूर साथ लाया हूँ लेकिन मेरा व्यापार था कुमुझ से नकत व्यापार था ना शोबालाल ने फिर उत्सुकता से पूछा बेशक नकत व्यापार था उधार का व्यापार तो मैंने अपने सगे बाप से नहीं किया लेकिन अब मैं इस व्यापार को छोड़कर अफीम का काम करूँगा नमस्ते तो दोस्तों ये था लाश का रहस्य नोवल का पहला पार्ट ये उपन्याज आपको कैसा लग रहा है प्लीज कमेंट सेक्शन में अपनी राय मुझे जरूर बताए और हाँ अगर आपको मेरे वीडियोज पसंद आ रहे हैं तो प्लीज उन्हें लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि मैं ऐसे कंटेंट लाता रहता हूँ तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूँ अब आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार गुडबाई सेफ रहिए खुश रहिए मज़े करिये